नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है, खैर मकदम है। एक बात बताइए, हमारा धर्म क्या कहता है, वो क्या शिक्षा देता है? ये सवाल अगर मैं धर्म गुरुओं से पूछूं तो उन सबका एक ही जवाब होगा कि हमारा जो मजहब है, हमारा जो धर्म है, वो आपस में बैर करना नहीं सिखाता, आपस में प्यार करना, प्यार से रहना सिखाता है। एक और बात बड़ी अजीब सी है, वो भी आपसे शेयर कर लूँ मैं। पहले लोग छत पर, गली मैदान में झगड़ते थे, लड़ते थे, खेलते थे, लेकिन अब ये सब Social Media पे शुरू हो गया है। लड़ाई झगड़ा जो कुछ भी है सब उन्हें Social Media पे ही करना है। ये बात मैं क्यों कह रही हूँ? ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ कि एक बड़ा ही दुखद हादसा हुआ है Udaipur में। एक टेलर की बेरहमी से हत्या की गई है। देश नाराज़ है बहुत, पूरे देश में गुस्सा है और इसके लिए बाकायदा दो लोगों ने उसको धमकी दी थी। वजह थी कि उसके बेटे ने कोई गलत टिप्पणी कर दी थी। और ये जो लोग हैं जिन्होंने एक वीडियो भी बनाया और उसके बाद उसको Social Media पे भी शेयर किया और ये भी वजह बताई कि उन्होंने क्यों ऐसा किया है। ये लोग हैं रियाज और मोहम्मद गौस। इन्होंने कन्हैया लाल, एक टेलर है Udaipur में, उसकी हत्या की और उसके बाद उन्होंने एक वीडियो शेयर किया और कहा कि जो भी इसके बेटे ने टिप्पणी की थी Social Media पे, वो इस्लाम का अपमान है और उसका बदला लेने के लिए उन्होंने इस वारदात को अंजाम दिया है। और यही नहीं, इन्होंने वीडियो में देश के प्रधानमंत्री मोदी को भी धमकी दी। ये Social Media पे आम देखा जा सकता है ये क्या कह रहे हैं उसमें। इसीलिए मैंने कहा था कि कौन सा धर्म ऐसा है जो ये बताता है कि आप नफरत कीजिए, आप बदला लीजिए और आप छोटी छोटी बातों पे किसी की जान ले लीजिए। ये कोई धर्म सिखाता है? धर्म तो हम सबको आपस में प्रेम से रहने की शिक्षा देता है। खैर, पुलिस ने अपना काम किया है, आरोपियों को गिरफ्तार किया है, लेकिन अब जो खास बात है वो ये है कि जो ये कन्हैया लाल है, इसकी जब हत्या होती तो पूरा शहर चौंक जाता है और जब खबर ऑन होती है तो पूरा देश चौंकता है। अब देश में बहुत नाराज़गी है इस बात को लेकर के और ऑनलाइन वीडियो भी एक शेयर कर दिया है।
जिसमें वो ये कह रहे हैं कि इस्लाम का बदला लेने के लिए ये कदम उठाया था, जैसा कि मैंने आपको बताया। और उधर इस हत्याकांड के बाद Udaipur में कुछ और भी हिंसा के मामले सामने आ रहे हैं, वो भी गलत हैं। अब तमाम सारी परेशानियां प्रशासन के पास आ रही हैं। कर्फ्यू लगा हुआ है शहर में और प्रशासन ने ही ये वाली जानकारी भी दी कि कन्हैया लाल ने 15 जून को पुलिस को एक पत्र लिखा था और ये कहा था कि शायद से उसकी जान को कोई ख़त्म न कर दे। उसको आशंका थी अपनी हत्या की और उसने सुरक्षा की मांग भी की थी और पुलिस ने इस बात पे कोई गौर नहीं किया। बेचारा दर्जी है, छोटा आदमी है, हो सकता है ये सोच के पुलिस ने उसकी सब जो फरियाद थी उसको ना सुना हो। ये भी हो सकता है कि अगर उसको सुरक्षा मिल जाती तो ये शायद ऐसी घटना नहीं होती। खैर, जो होना होता है वो होकर ही रहता है। लेकिन जब इन लोगों को गिरफ्तार किया तो उन्होंने ये बताया कि इस दर्जी के बेटे ने एक पोस्ट किया था जो काफ़ी ऑब्जेक्शनेबल था। ठीक है, अगर ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट था तो उसकी शिकायत करनी चाहिए थी। उधर कन्हैया को भी अपनी जान का खतरा था, उसे भी सुरक्षा दी जानी चाहिए थी। ये सारी ही बातें हैं। हालांकि कन्हैया के जो जानने वाले लोग हैं उन्होंने ये कहा कि उसने वो पोस्ट जो है डिलीट भी करवा दी थी। उनके पड़ोसी जो हैं उनके पास भी इस बात की जानकारी है। अच्छा, कन्हैया ने पुलिस को जो शिकायत की थी उसमें ये भी कहा था कि नाजिम और उसके साथ 5 लोग उसकी दुकान की रेकी कर रहे हैं, दुकान नहीं खोलने दे रहे हैं, उसको काम नहीं करने दे रहे हैं और ये लोग उसको जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। और उसी व्यक्ति ने, नाजिम ने, उसका फोटो वायरल किया हुआ है। समाज ग्रुप है उसका नाम, जिसने इसका फोटो वायरल किया और सबसे ये कह दिया कि ये व्यक्ति अगर कहीं दिखे तो इसे ख़त्म कर दिया जाए। ये लोग काफ़ी प्रेशर बना रहे थे उस पर, इसीलिए उसको शायद अंदर से डर होगा कि कहीं उसकी जान ख़त्म ना कर दी जाए, और वही होता है। इसी को लेकर के उसने सुरक्षा की मांग भी की थी। उधर जब पुलिस से बात होती है तो पुलिस कहती है कि कन्हैया की शिकायत के बाद पुलिस ने दोनों पक्षों को समझौते में एक बैठक की थी, उनको बिठा के समझाया था। इसके बावजूद कपड़ा सिलवाने के बहाने कन्हैया लाल की दुकान में वो दो लोग पहुंचते हैं और उसी दौरान उसकी हत्या की जाती है। Udaipur में भूत महल के पास कन्हैया लाल की सुप्रीम टेलर्स के नाम से दुकान है। कन्हैया लाल गोवर्धन विलास के इलाके का रहने वाला है। देखिए, इस बात पे पूरे देश में शोर मचा हुआ है। अब मैं एक चीज़ और बताती हूँ आपको, इनके मन में जो ये दो लोग हैं, इनके मन में ये था कि इनके बेटे ने जो नुपुर शर्मा है उसको लेकर के कोई टिप्पणी की जिससे इस्लाम का अपमान हो रहा था। पहली बात तो दोस्तों, हमें ये समझना चाहिए कि किसी के भी कुछ कह देने से किसी भी धर्म का अपमान नहीं होता, क्योंकि धर्म अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है, उसका अपमान कौन कर सकता है। और अगर हम सच में धर्म को मानते हैं तो फिर हम उसके बताए हुए रास्ते पे भी चले। कोई भी धर्म ये नहीं सिखाता है, अल्लाह ने कभी ये नहीं चाहा होगा कि उसके बंदे इस समाज में इस तरीके के काम करें, उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा था। और जो भी नुपुर शर्मा की टिप्पणी है उस पर कार्रवाई हुई है। अब उसको इस तरीके से इस तरीके की एक्टिविटीज़ करना, किसी को मार देना, और भी अभी शहर में तमाम सारी घटनाएं हो रही हैं, वहाँ के इंटरनेट बंद कर दिए गए हैं, कर्फ्यू लगा हुआ है, तमाम सारी प्रॉब्लम्स जो है प्रशासन के लिए बन चुकी हैं। तो आप ये समझिए कि इसका फ़ायदा क्या हुआ। मोहम्मद गौस और रियाज, ये दो नाम है इस समय जो शहर में चर्चा का विषय बने हुए हैं। अब इनके खिलाफ भी बड़ा गुस्सा है। पहले तो कन्हैया लाल के खिलाफ गुस्सा था, तमाम Social Media पे और व्हाट्सएप ग्रुप्स में उसको देख लेने की धमकी दी जा रही थी, एक प्रेशर बनाया जा रहा था। अब रियाज और मोहम्मद गौस जो कि पुलिस की कस्टडी में है, उनको लेकर के भी गुस्सा, नाराज़गी है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये हमें बहुत पीछे ले जाएंगी। आप याद रखिएगा, अगर हम प्यार से रहेंगे, जो व्यवस्था हमारी बनी हुई है उसमें रहेंगे, अगर मुझे कोई तकलीफ़ है तो उसके वो तकलीफ़ को, उसके सलूशन के लिए एक संस्था बनी हुई है ना, हमें वहाँ जाना चाहिए। अगर वहाँ नहीं जाते तो उससे अगली संस्था में जाइए। लेकिन मैं ये नहीं करूँगी कि मैं किसी के लिए कुछ बुरा सोचूं या मैं किसी की जान ले लूँ, ये बहुत गलत बात है। दोस्तों, मैं कभी अपने वीडियोस में इस तरीके की बात नहीं करती हूँ, लेकिन अब चीज़ें बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। जगह जगह इस चीज़ को लेकर के दोनों पक्षों में बहुत गुस्सा है और इसलिए मैं ये बात कर रही हूँ कि अपने गुस्से को, अपनी ऊर्जा को थामिए और जो धर्म हमें सिखा रहा है उसको मानिए। ये कोई भी धर्म, मैंने शुरू में कहा था कि कोई भी धर्म जो है हमें आपस में बैर करना नहीं सिखाता। और हमारा जो देश है, हमारा देश बहुत सारे धर्मों को अपने अंदर समेटे हुए है। हम सब लोग उसी देश में रहते हैं और अगर हम ऐसे लड़ेंगे तो कैसे चलेगा? फिर तो हम किसी ऐसे देश में चले जाएं जहां हम अपनी मनमर्जी कर सकते हैं। अब बताइए कौन सा देश है ऐसा जो आपको ऐसी मनमर्जी करने देगा? हमें इसी देश में रह करके, इसी देश के कायदे कानून को मान करके यहाँ रहना है और आपस में प्यार से रहना है। दोस्तों, अगर किसी को कोई बात बुरी लगी हो तो <clears throat> उनके लिए मैं कुछ कह नहीं सकती, वो मुझे क्षमा करें। हाँ, अगर किसी को ये वीडियो पसंद आया हो तो वो इसे लाइक करें। और दूसरी बात ये कि जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, मेरे चैनल पे पहली बार आया है, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। और किसी को अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। और फिर मैं आपसे मिलती हूँ किसी और कहानी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।